नमस्कार, मैं हूँ शगुन। study iq के आकाशवाणी कार्यक्रम में आपका स्वागत है। शुरू करते हैं दिन भर की वे जरूरी खबरें जिनसे परीक्षा में सवाल पूछे जा सकते हैं। प्रॉक्सिमा डी। हाल ही में वैज्ञानिकों ने एक नए एक्सोप्लैनेट प्रॉक्सिमा डी की पहचान की है। ये प्लैनेट सूर्य के सबसे नजदीक तारे प्रॉक्सिमा सेंचुरी से चार प्रकाश वर्ष दूर है। प्रॉक्सिमा डी पृथ्वी के द्रव्यमान की तुलना में एक चौथाई है। इस तरह ये अभी तक ज्ञात एक्सपोनेंट्स में सबसे हल्का है। ये प्रॉक्सिमा सेंचुरी का एक चक्कर लगाने में पाँच दिन का समय लगता है। गौरतलब है कि प्रॉक्सिमा सेंचुरी के पास दो और ग्रह हैं, प्रॉक्सिमा बी और प्रॉक्सिमा सी। माना जाता है कि प्रॉक्सिमा बी इसके हैबिटेबल जोन में है। आपको बता दें कि हैबिटेबल जोन या गोल्डीलॉक्स जोन किसी तारे के पास का वह क्षेत्र होता है जहाँ पर न ज्यादा गर्मी होती है और न ही ज्यादा सर्दी। कुछ ऐसी ही स्थिति होती है कि उसके पास के ग्रहों पर पानी लिक्विड कंडीशन में रह सकता है। आइए रुख करते हैं अगली खबर की ओर। First image from James Webb telescope. NASA के James Webb telescope ने पहली इमेज जारी कर दी है। यह image H D eight double four zero six नाम के तारे की है। H D eight double four zero six Ursa Major नाम के तारामंडल समूह का हिस्सा है। रात में आकाश में कुछ तारों के समूह किसी आकृति की तरह दिखाई देते हैं। इन्हें तारामंडल कहा जाता है। अर्सा मेजर एक प्रसिद्ध तारामंडल है। इसे बिग बियर या बिग डिपर के नाम से भी जाना जाता है। इसमें सात तारे क्लियर दिखाई देते हैं। इन्हें भारतीय संस्कृति में सप्तर्षि के तौर पर जाना जाता है। आपको बता दें कि James Webb telescope एक इंफ्रारेड ऑब्जर्वेटरी है, जो कि हबल टेलीस्कोप की डिस्कवरीज को बेहतर तरीके से आगे ले जाने के लिए लाई गई है। इसे 25 दिसंबर 2021 को लॉन्च किया गया था। इसका मकसद गैलेक्सीज की उत्पत्ति, तारों के निर्माण, ग्रहों के भौतिक और रासायनिक गुणों के बारे में जानकारी जुटाना है। अब देखते हैं वैक्सीन से जुड़ी अगली खबर। India's mRNA vaccine. भारत की पहली स्वदेश निर्मित mRNA वैक्सीन के अप्रैल तक आने की संभावना है। इसे पुणे स्थित जेनोवा बायोफार्मास्यूटिकल के द्वारा तैयार किया जा रहा है। गौरतलब है कि इससे पहले फाइजर और मॉडर्ना ने कोविड वैक्सीन में आरएनए तकनीक का प्रयोग किया है, लेकिन भारत की किसी कंपनी द्वारा यह पहला मामला है। यहां हमारे लिए यह जानना जरूरी है कि mRNA वैक्सीन होती क्या है।
mRNA वैक्सीन में इम्यून सिस्टम को वायरस के इन्फेक्शन से लड़ने के लिए एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करने के लिए प्रेरित किया जाता है। इसमें बीमारी पैदा करने वायरस या पैथोजन से जेनेटिक मटेरियल लेकर इम्यून सिस्टम को ट्रिगर किया जाता है। जबकि परंपरागत वैक्सीन में वायरस या उसके एक हिस्से को कुछ इस तरह वैक्सीन में दिया जाता है कि वह रेप्लिकेट न कर सके, लेकिन सार्स कोव टू वायरस के मामले में रेप्लिकेट करने का रिस्क था। आरएनए वैक्सीन के साथ एक लाभ यह भी है कि इसमें केवल जेनेटिक कोड की जरूरत होती है, इसलिए वायरस के म्यूटेशन के साथ ही इसे जल्द ही अपडेट किया जा सकता है। दोस्तों, अन्य खबर की ओर बढ़ने से पहले आपको बता दें कि इसरो ने 2022 का अपना पहला लॉन्च ई ओ एस ज़ीरो फोर यानी अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट को P S L V C fifty two से लॉन्च किया। इसे सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च किया गया है। इस खबर को हमने आकाशवाणी के पिछले एपिसोड में कवर किया था, तो इधर आपको एक सवाल का जवाब देना है। सतीश धवन स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? सही जवाब कमेंट बॉक्स में लिखिए। सही जवाब जानने के लिए आप आकाशवाणी के पुराने एपिसोड्स देख सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आज की अगली खबर की ओर। Agricultural and processed food products export development authority 13 फरवरी को एपिडा यानी agricultural and processed food products export development authority ने अपना 36वां स्थापना दिवस मनाया। एपिडा ने कृषि उत्पादों के निर्यात को वित्त वर्ष 2020-21 तक 20.67 बिलियन डॉलर तक पहुंचाया है, जो कि इसके गठन के समय 0.6 बिलियन डॉलर के करीब था। एपिडा का गठन संसद ने एक्ट के जरिए किया था। ये अपने अस्तित्व में 13 फरवरी 1986 को आई। ये भारत सरकार के वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त निकाय या ऑटोनॉमस बॉडी है। एपिडा को एपिडा अधिनियम की अनुसूची में सूचीबद्ध 14 कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद के निर्यात संवर्धन और विकास की जिम्मेदारी सौंपी गई है। एपिडा कृषि उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए बुनियादी ढांचों और गुणवत्ता को बढ़ाने के अलावा बाजारों के विकास में भी काम कर रही है। चलिए बढ़ते हैं आज की आखिरी खबर की ओर। Integration of Ayushman Bharat digital mission with Aarogya Setu. Ayushman Bharat digital health mission को आरोग्य सेतु ऐप के साथ इंटीग्रेट किया गया है। अब यूजर्स आरोग्य सेतु ऐप के जरिए एक 14 डिजिट का आभा यानी Ayushman Bharat health account number generate कर सकेंगे। आभा के जरिए यूजर्स अपना मौजूदा हेल्थ रिकॉर्ड्स और नए हेल्थ रिकॉर्ड्स को एक साथ लिंक कर सकेंगे।
Ayushman Bharat digital health mission का मकसद भारत में डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम तैयार करना है। ये देश में स्वास्थ्य क्षेत्र के सभी स्टेक होल्डर्स के बीच मौजूद गैप को डिजिटल तरीके से खत्म करने की बात करता है। इसमें नागरिक नीति निर्माता, नीतियों को लागू करने वाले प्रशासक, हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स और निजी निकायों को एक डिजिटल तरीके से एकीकृत किया जाता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कुछ विशेष खबरें। मिलती हूँ कल आपसे इसी समय। नमस्कार।